हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट modak, जो कि 12 से 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाएंगे दोस्तों। और आप इनको एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी नहीं खराब होंगे। एक हफ्ते तक आप इनको आ, मतलब इन modak से गणपति बप्पा को भोग लगा सकते हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत ही कम बजट की रेसिपी है दोस्तों। और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, एकदम बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली रेसिपी है। देख सकते हैं दोस्तों, तोड़ने से ही पता चल रहा है कि कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। बहुत ही बढ़िया सौंधे सौंधे से ये modak बनते हैं। दोस्तों रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। तो सबसे पहले गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई में हम 2 चम्मच घी डाल देंगे और यहाँ पर मैंने 7 से 8 काजू, 7 से 8 बादाम और 5 से 6 किशमिश को थोड़ा सा मोटा मोटा काट लिया है। अब इन्हें बढ़िया से हम घी के साथ भून लेंगे। तो आंच को हमें एकदम धीमा ही रखना है, धीमी आंच पे ही हम काजू बादाम को भूनेंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा काजू बादाम जब भून जाएंगे तो साथ में नारियल का पाउडर 1/4 कप डाल देंगे। अब इन्हें भी बढ़िया से हम ब्राउन होने तक सारी चीज़ों को बढ़िया से धीमी आंच में भून लेंगे। तो ये देखिए बादाम और काजू, नारियल का पाउडर कितना बढ़िया से ब्राउन हो चुका है। अब इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और वापस से कढ़ाई चढ़ाएंगे। तो इसमें हम 1/4 कप जितना घी डाल देंगे, मतलब 4 चम्मच जितना हमने इसमें कढ़ाई में घी डाला है। और साथ में ये आटा हमने ले लिया है, तो ये हमने गेहूं का आटा लिया है दोस्तों। इसको पहले अच्छे से छान लें। तो हमने यहाँ पर आटा 1 कप कढ़ाई में डाल दिया है। तो अब हम गेहूं का आटा बहुत बढ़िया से ब्राउन होने तक भूनेंगे, जब तक कि इसमें एक बढ़िया सा ब्राउन कलर नहीं आ जाता। तो चलिए फटाफट इसको आंच को हाई टू मीडियम रखें। हाई टू मीडियम आंच पे इसको बढ़िया से कलर आने तक भून लें। तो यहाँ पर इतना कलर लाने के लिए 5 से 6 मिनट तक लग जाता है दोस्तों। तो ये देखिए कितना बढ़िया प्यारा सा ब्राउन सा, मतलब हल्का सा थोड़ा डार्क ही कलर लाएं। इस तरह से जब बढ़िया से ब्राउन कलर हो जाए तो यहाँ पर फ्लेम को ऑफ कर देना है। ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ चुका है आटे में। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे और वापस से हम फिर से कढ़ाई चढ़ाएंगे और कढ़ाई में हम 1 कप दूध डाल देंगे। तो ये हमने उबला हुआ दूध लिया है, आप कच्चा भी दूध ले सकते हैं। तो दूध को पहले गर्म होने देते हैं बढ़िया से अच्छे से। जब दूध बढ़िया से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे थोड़े से, मैंने ये पानी में केसर भिगो के रखे थे, इनको डाल देंगे और बढ़िया से इनको अच्छे से मिला देंगे। आप केसर नहीं डालना चाहते हैं तो आप लेमन फूड कलर थोड़ा सा इसमें डाल दीजिए। तो दूध बहुत बढ़िया से उबल चुका है। तो अब हम इसमें आधा कप चीनी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा कप से थोड़ा सा 1 से 2 चम्मच कम डाला है, आप पूरा भरकर आधा कप डालिएगा। साथ में मैंने इसमें आधा चम्मच की जितना हरी इलायची का पाउडर डाल दिया है, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पर दूध बहुत बढ़िया से पक चुका है। तो अब हम इसमें 1/4 कप दूध लेंगे और 1/4 कप मिल्क पाउडर, इसको बढ़िया से मिक्स कर देंगे, अच्छे से घोल देंगे और उसके बाद दूध में डाल देंगे। इससे क्या होगा, जो हमारे मतलब modak में बहुत ही बढ़िया मावे जैसा टेस्ट आ जाएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा दोस्तों।
तो बस अब इसको अच्छे से मिलाते रहें जब तक कि दूध में से अच्छे से उबाल नहीं आ जाता। तो यहाँ पर अगर मिल्क पाउडर आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप एक कप की जगह दो कप दूध लीजिएगा। तो दूध बहुत बढ़िया से पक चुका है। जब एक कप दूध रह जाए तो इसमें हम आटा डाल देंगे। आंच को बिल्कुल धीमा ही रखना है दोस्तों। जैसे ही आटा डालेंगे वैसे ही सारा जो है दूध आटा सोख कर लेगा। ये देखिए आप लोग देख पा रहे हैं, तुरंत ही सोख कर लेगा, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पर जो हमने ड्राई फ्रूट भुने थे उनको भी डाल देंगे और डालकर अच्छे से मिलाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पर जब आटा डालें तो ध्यान रखें कि आंच को धीमा ही रखना है और तुरंत करछी चला के आप इसको बढ़िया से मिलाएं। इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं पड़ेंगी क्योंकि आटा बहुत बढ़िया से हमने भूना हुआ है। तो अब हम इसको सारी चीज़ों को मिलाएंगे अच्छे से। उसके बाद हम आटे की फिर से हम दो से तीन मिनट तक भुनाई करेंगे। तो इससे पहले हम इसमें एक से दो चम्मच घी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच के जितना घी डाल दिया है। अब अच्छे से इसको भूनेंगे पाँच मिनट तक बढ़िया से अच्छे से। इससे क्या होगा, आटा जो है बहुत बढ़िया से भुन जाएगा और इसमें बहुत अच्छी सी सोंधी सी खुशबू भी आ जाएगी। आंच को बिल्कुल धीमा ही रखना है, धीमी आंच में बहुत बढ़िया से इसको पाँच मिनट तक भूने दोस्तों। जब इस तरह से बढ़िया से भूनेंगे तो ये देखिए कितना बढ़िया खिला खिला सा ये हमारा मिक्सचर पूरा बन चुका है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, चार से पाँच मिनट तक ही भूने धीमी आंच में। अब इसको हम एक प्लेट में निकालेंगे। प्लेट में निकालने के बाद फिर हम इसके modak बनाएंगे। हल्का सा जब ठंडा हो जाए तब हम modak बनाना शुरू करेंगे। तो थोड़ा इस तरह से खोलते हुए इसको ठंडा कर लें। अब इसको हम नीचे रख लेंगे और फटाफट से इसके हम modak बनाएंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों मिक्सचर जो है कितना बढ़िया से जो है एकदम बिखरा बिखरा है। तो अब हम एक मोल्ड लेंगे modak का। इस तरह से इसमें हम घी को ग्रीस कर देंगे। अगर मोल्ड नहीं है तो आप इसके लड्डू की तरह भी बना सकते हैं, मतलब आप इसको हाथों से बांधते हुए बढ़िया लड्डू बना लीजिए। और इस तरह से इसमें मैंने तीन से चार केसर के धागे रख दिए हैं। ऊपर से थोड़ा सा बारीक सा पिस्ता मैंने काट लिया था, उसको रख देंगे। और इस तरह से बढ़िया से जो हम मिक्सचर इस तरह से भरेंगे और फिर उसके बाद हम मोल्ड को दबा देंगे। दबाने के बाद इसमें हम इस तरह से बढ़िया से अच्छे से दबाते हुए इसको भर देंगे। अच्छे से इसको दबा दे बढ़िया से, बहुत बढ़िया से, ताकि ये बढ़िया से सांचे में अच्छे से सेट हो जाए। तो देख सकते हैं दोस्तों कितने बढ़िया से हमारे modak बन रहे हैं। तो इसी तरह से हम चलिए एक से दो modak और आप लोगों को बनाकर दिखा देते हैं। बहुत ही इजी से बन जाते हैं, बहुत ही बढ़िया बनते हैं दोस्तों। ये बिल्कुल भी नहीं बिखरेंगे और ना ही ये जो है जल्दी से खराब होंगे। तो वापस से हमने सांचे को तैयार कर लिया है। बार बार आपको घी लगाने की जरूरत नहीं होती है, सिर्फ एक ही बार घी लगाएं, उसके बाद फिर ही फटाफट से बनते चले जाते हैं। तो सेम तरह से हम फिर से इस तरह से भरेंगे, अच्छे से दबा देंगे और देख सकते हैं दोस्तों कितने बढ़िया से हमारा modak जो है बनकर तैयार हो रहे हैं। तो इस तरह से आप लोग भी बनाएंगे तो आपके भी modak बहुत बढ़िया से बनेंगे। देख सकते हैं कितने सुंदर हमारे modak बन रहे हैं। तो इसी तरह से हम सारे modak को बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों कितने बढ़िया हमारे modak बने हैं, बहुत ही इजी से बन जाते हैं और बहुत ही बढ़िया बनते हैं दोस्तों। आप इनको एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं, किसी मतलब किसी ऐसे बर्तन में रखें जिसमें ढक के आप फ्रिज में रख सकें।
तो इसी तरह से बनाइए दोस्तों, बहुत ही इजी सी रेसिपी है जो कि 12 से 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं। यहाँ पर टाइम का थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। तो देख सकते हैं कितने बढ़िया से बने हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। आप इनको एक बार बनाएं और एक हफ्ते तक भोग लगाएं। तो देख सकते हैं कितने बढ़िया से खस्ता modak बने हैं। एक कप आटे से ढेर सारे modak बनकर तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर 4 से 5 modak हमारे और बने थे, लेकिन बच्चों ने खा लिए हैं। तो इस गणेश चतुर्थी पे दोस्तों ये वाली रेसिपी जरूर से ट्राई करना, जो कि बहुत ही हेल्दी बहुत ही टेस्टी है। दोस्तों रेसिपी पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।